trading fab एक ऑथोराइज पार्टनर है Discount Brokerage Firms का, जैसे कि zerodha है, upstox है, 5Paisa है। अगर आप इन तीनों में से कोई एक ट्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रेफरल आईडी के अंडर अगर आप ओपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मेंबरशिप है वो आपको एब्सोल्युटली फ्री में मिल सकती है। उसके लिए आपको करना क्या है, जस्ट यहाँ अप्लाई here के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ये वेब पेज ओपन होगा तो आपके यहाँ पर डिटेल्स आपको एंटर करने हैं, तो online process शुरू हो जाएगी। एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी है तो। अकाउंट ओपन होने के बाद आपका जो क्लाइंट आईडी है वो आपको हमें इस नंबर पे कॉल करके कंफर्म करना है ताकि हम आपको इंट्राडे प्रीमियम मेंबरशिप में ऐड कर सकें। तो ये एक छोटा इंट्रो था trading fab के बारे में।
Good morning friends, welcome once again to Nifty analysis from tradingfab.in। आज है 21 दिसंबर 2020, मंडे है, सुबह के 8:29 हो रहा है। पहला ट्रेडिंग सेशन है इस वीक का। nifty लगातार हायर हाइज क्रिएट कर रहा है, नए क्लोजिंग हाइज हमें देखने को मिल रहा है। nifty 14,000 की ओर बढ़ रहा है, लेकिन जो ट्रेंड है वो काफ़ी स्ट्रांग है। ओवरबॉट जोन में nifty इंडेक्स है, तो मार्केट में कॉशियस रहना होगा। भले लॉन्ग पोजीशन आप कैरी कर रहे हैं, लेकिन हर एक नए लेवल्स के ऊपर प्रॉफिट बुकिंग करना भी काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि ओवरबॉट मार्केट है। प्राइस एक्शन में अगर कोई भी सिग्नल मिलता है उसके बाद कंफर्मेशन मिलता है ट्रेंड रिवर्सल का, तो लॉन्ग पोजीशन यहाँ पर होल्ड करके रखना भी काफ़ी दिक्कत भरा हो सकता है। लेकिन मार्केट इस समय ओवरबॉट है, तो अपनी लॉन्ग पोजीशन ही के ऊपर काम करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। कल देर शाम एक पॉजिटिव खबर आई थी, जो हेल्थ मिनिस्टर है इंडिया के, उनसे एक बयान आया था कि कोविड-19 का वैक्सीनेशन जो है वो जनवरी से कभी भी स्टार्ट हो सकता है। तो ये एक पॉजिटिव खबर है। हालांकि यूरोपियन मार्केट्स भी देखे लास्ट कई 2 महीने से एक वहाँ पर मिला जुला कारोबार देखने को मिल रहा है, काफ़ी कमज़ोरी देखने को मिल रही है। फ्राइडे के दिन भी काफ़ी गिरावट के साथ बंद हुए थे। यूएस मार्केट भी देखे, नास्डैक तो हल्की सी गिरावट देखने को मिली थी। एसजीएक्स nifty भी 55 पॉइंट की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। डाउ फ्यूचर भी देखे तो हल्की सी बढ़त इस समय दिखा रहा है। अभी ये दिसंबर एंड है, यानी इस साल का एंड है, तो कई सारे देशों में छुट्टियां चलती है क्रिसमस की, तो यहाँ पर एफआईआई की एक्टिविटी थोड़ी सी कम हमें देखने को मिल सकती है। इसका असर सीधा लिक्विडिटी वॉल्यूम के ऊपर गिर सकता है। तो हर साल ये दिसंबर एंडिंग में थोड़ा सा वॉल्यूम में चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले फ्राइडे के एनालिसिस का एक रिव्यू करते हैं क्विकली। ये पिक्चर है 18 दिसंबर यानी फ्राइडे का, आफ्टर मार्केट our से पिक्चर लिया हुआ था। कल का फ्राइडे का वीडियो अगर आपको देखना है तो ऊपर या आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी।
तो फ्राइडे के प्लान के अकॉर्डिंग हमारा breakout लेवल बन रहा था 13,757 और ब्रेकडाउन लेवल बना रहा था 13,713। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं nifty इंडेक्स का 5 मिनट का चार्ट है। nifty इंडेक्स breakout लेवल के पास ही ओपन हुआ लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। वहाँ से तुरंत ये टूवर्ड साउथ की तरफ आया और ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक करने के बाद फर्स्ट टारगेट 13,699 अचीव हुआ, सेकंड टारगेट 13,684 ये भी यहाँ पर अचीव हुआ। काफ़ी देर एक साइडवेज पैटर्न में ट्रेंड हो रहा था जो बीच के आवर्स होते हैं ट्रेडिंग के, और उसके बाद ये जोन को ब्रेक करने के बाद फिर से एक बार बाउंस बैक nifty इंडेक्स ने देखने को मिला। तो फ्राइडे के प्लान के अकॉर्डिंग अगर ट्रेड करते तो अराउंड 16 पॉइंट्स का ट्रेड करने का मौका था। 10 लॉट के हिसाब से अगर ट्रेड करते तो अराउंड 12,000 का यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता था। ये था फ्राइडे के एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू। चलते nifty के चार्ट के ऊपर वीकली चार्ट से शुरू करते हैं। वीकली चार्ट में जैसे कि हम देख पा रहे हैं लास्ट ये 8-9 वीक से लगातार यहाँ पर हायर हाई हायर लोस का पैटर्न बन रहा है, यानी प्रीवियस हाई और प्रीवियस लो का कैंडल जो है इसका नेक्स्ट कैंडल इसका हाई और लो प्रीवियस कैंडल के हाई और लो से ऊपर है। तो ये कंटिन्यू फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है और वो भी वीकली चार्ट में, लॉन्ग टाइम फ्रेम के चार्ट में। तो यहाँ पर ज़बरदस्त बुलिश पैटर्न देखने को मिल रहा है। nifty इंडेक्स वीकली चार्ट में देखें RSI को सपोर्टिंग इंडिकेटर, तो ये अभी 70 के ऊपर जा चुका है। 70 के ऊपर जैसे ही जाता है तो हमें प्राइस एक्शन में एक फॉल, एक करेक्शन देखने को मिलता है। लेकिन अभी भी यहाँ पर जो पैटर्न है bullish pattern, higher high higher low का बेसिक पैटर्न है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट पैटर्न है जो हमने स्टडी प्रोग्राम में सीखा है, देखा है। तो यहाँ पर एक कंटिन्यू अभी भी लगातार बना हुआ है। तो चांसेस ज़्यादा होंगे कि ये जो फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल को हमने यहाँ पर ड्रॉ करके इन लेवल्स को प्रोजेक्ट किया है तो 14,000 का लेवल भी हमें आते वाले समय में nifty इंडेक्स में देखने को मिल सकता है। अगर प्रीवियस हाई को कंफर्टेबली ब्रेक करे, सस्टेन करे, तो हमें यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन ही अभी फ़िलहाल बरकरार रखनी चाहिए। तो ये वीकली चार्ट का सिनारियो है। चलते क्विकली 60 मिनट के चार्ट में इंट्राडे लेवल्स को आइडेंटिफाई करेंगे। अगर आप हमें कई दिनों से फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पर आर्ली चार्ट में भी हमने ये जो लास्ट स्विंग हाई लो मिला था उसको पकड़ के फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल को ड्रॉ किया था। तो अभी आप देख सकते हैं ये जो इसका 76.4% का लेवल है, यहाँ पर इसने 3 बार अभी ये रेजिस्टेंस फेस किया है। ये लगातार 38.2, उसके बाद 50, उसके बाद 61.8% के लेवल्स यहाँ पर अचीव हुए। अभी ये 76.4% के ऊपर आके यहाँ पर 3 बार रेजिस्टेंस इसने फेस किया। फ्राइडे को ये जो लंबा सा ये रेड कैंडल बना था इसको वो पूरी तरह से इसने रिकवर कर लिया। यहाँ से 20 EMA का जो सपोर्ट मिला इससे बाउंस बैक हो गया, फिर से इसने ये जो रेड कैंडल था इसको कवर कर लिया। अभी 3 बार यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया। अगर ये ब्रेक करता है तो ज़बरदस्त और भी बुलिशनेस यहाँ पर हमें nifty इंडेक्स में देखने को मिल सकता है।
अभी यहाँ पर और एक हमें फिर से ये स्विंग हाई लो मिला है, तो अगर हम फिबोनाची एक्सटेंशन यूज़ करके यहाँ पर ये स्विंग हाई और इस लो को पकड़ के अगर ड्रॉ करें तो अभी नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 76.4 का 13,786 के पास आ रहा है। मैजिकल फिगर है 13,786। तो इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है nifty इंडेक्स तो हमें nifty 14,000 तक बढ़ते हुए नजर आ सकता है। तो यहाँ पर आज के लिए हमारा breakout लेवल हो सकता है। ये जो तीन बार यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस फेस किया है 13,773 के पास, इसके ऊपर यानी 13,776 के ऊपर अगर सस्टेन करता है कंफर्टेबली तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं। और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, एक छोटा सा क्विकली फर्स्ट टारगेट होगा 13,792, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकेंड टारगेट होगा 13,814, ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा। और अगर टुवर्ड साउथ की तरफ आता है तो पिवट पॉइंट के नीचे, ये जो पिवट पॉइंट का लेवल है यहाँ पर आप देख सकते हैं, थर्सडे को भी यहाँ पर एक सपोर्ट छोटा सा इसने टेस्ट किया था। और आज अगर पिवट पॉइंट को ब्रेक करता है यानी 13,730 को अगर ये ब्रेक करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 13,714, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकेंड टारगेट होगा जस्ट 20 EMA के ऊपर, 20 EMA लगातार सपोर्ट का काम कर रहा है आवरली चार्ट में, 13,698 ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा। तो ये आज के लिए nifty के इंट्राडे लेवल्स। अगर आपको ये वीडियो एनालिसिस अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you very much and happy trading.